नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं yogesh vyas, computer digiclass में आप सभी का स्वागत है। आज के lecture नंबर 334 और गूगल शीट के lecture नंबर 38 और देखेंगे Google Sheet Function नंबर 15 और फंक्शन का नाम है सॉर्ट। तो चलो देखते हैं आज की वीडियो में। फ्रेंड्स, ये है गूगल शीट और गूगल शीट के में आपके सामने जो डेटा है वो डेटा इस तरह से आपके सामने दिखा हुआ है। देखो यहाँ एक से एट कॉलम है और यहाँ स्टूडेंट नेम है, day, month, year, gender, social category और जनरल नंबर बर्थ डेट। तो ये जो डेटा है यह डेटा मुझे सॉर्ट करना है। अगर सॉर्ट करना चाहता हूँ तो इस तरह से हो सकता है और, और राइट क्लिक करेंगे, सॉर्ट रेंज में चले जाएंगे। यहाँ से जिस तरह से मैं डेटा सॉर्ट करना चाहूँ कर सकता हूँ। लेकिन अगर ये सॉर्ट बिना सॉर्ट वाला डेटा मुझे कहीं पर सॉर्ट करने के बाद फंक्शन में यूज करना हो तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए और एक फंक्शन है, वो फंक्शन का नाम है सॉर्ट फंक्शन। तो चलो देखते हैं सॉर्ट फंक्शन कैसे लगाएंगे। इक्वल टू करना है और S O R T sort लिखना है। सॉर्ट और सॉर्ट एन इस तरह से दो फंक्शन आते हैं, लेकिन आज हम सिर्फ सॉर्ट के बारे में सीखेंगे, सॉर्ट एन बाद में सीखने वाले। सॉर्ट पर क्लिक करेंगे तो यह आपके सामने इस तरह से दिखाई देंगे। सबसे पहले आएंगी रेंज, हमें हेडिंग लेना, लेना नहीं है, बिना हेडिंग वाला डेटा हम सिलेक्ट करेंगे। हमने डेटा सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब यह डेटा सिलेक्ट हो जाने के बाद ये रेंज खत्म हो गई। देखो शॉर्ट रेंज यहाँ पर हमने दे दी है। अब यहाँ शॉर्ट कॉलम, कौन से कॉलम से आप शॉर्ट करना चाहते हैं, पहले हम सिंगल कॉलम देखेंगे। जैसे कि छह नंबर की ये जो कॉलम है, मैंने कॉलम नंबर दे रखा है, छह नंबर की कॉलम, यहाँ छह लिखना है। और इस असेंडिंग यानी ए टू जेड या जेड टू ए करना है। अगर ए टू जेड में रखना चाहते हो तो T R U E true लिखेंगे, ब्रैकेट ओवर करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। तो देखो ये डेटा आपके सामने यहाँ पर है। देखो ये डेटा आ गया। सबसे पहले जी वाला, जी के बाद जनरल, जनरल के बाद ओबीसी, इस तरह से पूरा डेटा सॉर्ट हो गया है। चलो यहाँ तक तो खत्म हो गया। अब मुझे यहाँ पर चेंजेस करना है और एक कॉलम लगाना है। और एक कॉलम लगाएंगे जैसे कि जेंडर, मेल और फीमेल। तो मेल और फीमेल, तो वो कॉलम नंबर है फाइव, हम यहाँ फाइव लगाएंगे, कोमा करेंगे। अब असेंडिंग और डिसेंडिंग में हम यहाँ लिखते हैं फॉल्स, यानी Z to A, enter press करेंगे तो डेटा पूरा सॉर्ट होकर आ चुका है। अब देखो यहाँ पर जनरल में सबसे पहले एम आया, एम के बाद जनरल में फीमेल, सारी फीमेल एक साथ आ गई। तो इस तरह से आप डेटा को सॉर्ट कर सकते हो। अब ये तो टेक्स्ट था हमारा, हमने टेक्स्ट से किया, लेकिन अगर हम यहाँ पर ये निकाल देते हैं और कॉलम लेते हैं एट नंबर, यानी हमारी बर्थ डेट, तो एट नंबर लगाएंगे। और अगर हमने यहाँ पर असेंडिंग डिसेंडिंग वाला कुछ नहीं दे रखा है वो कंपलसरी होना चाहिए, यानी कि असेंडिंग डिसेंडिंग कंपलसरी है। तो हम लगाएंगे जीरो, जीरो यानी फॉल्स, एंटर प्रेस करेंगे तो पूरा डेटा यहाँ पर डिसेंडिंग ऑर्डर में फॉल्स होकर आ गया। देखो 2016 सबसे पहले, 2014, इस तरह से 13, 12, इस तरह से हो चुका है। तो हम यहाँ ऐसा समझ ले, यस फॉल्स, ट्रू और फॉल्स की जगह अगर हम वन और जीरो लिखते हैं तो इस तरह से भी हम सॉर्ट डेटा कर सकते हैं। देखो यहाँ सॉर्ट हो चुका है। और इसके साथ अगर हम यहाँ से निकाल दे और हमें नंबर के जरिए करना है तो ये नंबर है सारे। देखो चार नंबर में वहां पर नंबर लिखा हुआ है तो चार नंबर में लिखेंगे ट्रू, एंटर प्रेस करेंगे तो पूरा डेटा सॉर्ट हो जाएगा और डेटा होगा इस तरह से 2003, 4, 5, 6, ये 13 नंबर के गलत हो गया था। तो इस तरह से डेटा को आप सॉर्ट कर सकते हो और मल्टीपली भी सॉर्ट कर सकते हो। मल्टीपल कॉलम भी मैंने आपको अभी दिखाई थी किस तरह से मल्टीपल कॉलम में सॉर्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप पूरे डेटा को सॉर्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। मिलते हैं ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। मैं हूं Yogesh Vyas from computer digiclass. Good bye.